नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Engineersatya में। आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज हम देखेंगे Chemistry के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये पार्ट नंबर फर्स्ट रहेगा, इसके आगे भी हम कुछ क्वेश्चंस हल करेंगे जो कि कंपटीशन एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है कि एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किससे मिलता है? तो एक ही प्रकार का परमाणु हमको प्राकृतिक तत्वों से प्राप्त होता है। एक ही प्रकार का परमाणु प्राकृतिक तत्व से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात के संयोग करने से बना पदार्थ कहलाता है। वो क्या कहलाता है? वो हमारा यौगिक कहलाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से बनता है, तो वो हमको मिलता है मिश्रण। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिलाने से हमको मिश्रण प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु के गुण पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो हमारे उपधातु कहलाते हैं। जो तत्वों धातु और अधातु के गुण प्रदर्शित करते हैं उनको हम उपधातु कहते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सी धातु विद्युत की कुचालक होती है? जो लेड है वो हमारी विद्युत की कुचालक होती है। लेड विद्युत की कुचालक होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो ग्रेफाइट में हमारी धातुई चमक पाई जाती है, आयोडीन में भी पाई जाती है, तो उपरोक्त दोनों में सही हो जाएगा। आयोडीन और ग्रेफाइट में धातुई चमक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कौन सी उपधातु है? तो आर्सेनिक हमारी उपधातु होती है, एंटीमनी उपधातु होती है, बिस्मथ भी उपधातु है, तो ये सभी ऑल तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन सा एक यौगिक है? तो इसमें से हमको चूज करना है कि कौन सा यौगिक है। तो जो अमोनिया है वो हमारी यौगिक है। अगला क्वेश्चन, जल एक यौगिक है क्योंकि क्योंकि इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े दो भिन्न तत्व होते हैं। वो क्या होते हैं हमारे? एक तो हाइड्रोजन और दूसरा ऑक्सीजन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कह रहा है कि हमको सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो जो हीरा है उसमें हमारा कार्बन पाया जाता है। ए हीरा चल मैच करेगा फोर से, हीरा टू कार्बन। संगमरमर, संगमरमर का क्या होता है? कैल्शियम। संगमरमर का कैल्शियम तत्व होता है, मतलब इसमें दे रखा है पदार्थ दे रखा है, उनको तत्वों से मैच करना है। तो पदार्थ हमको संगमरमर है तो उसका तत्व कैल्शियम होता है। नेक्स्ट दे रखा है कि रेत, बालू जिसको सैंड बोलते हैं, वो हमारा हो जाएगा सिलिकॉन, उसका तत्व सिलिकॉन हो जाएगा।
एंड डी दे रखा है माणिक्य। माणिक्य क्या क्या होता है, उसका बच गया एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है, तो ये एल्यूमिनियम में मैच कर जाएगा। तो इसका हो जाएगा ए का हो जाएगा फोर, बी का वन, सी का टू एंड डी का थ्री मैच कर जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि निम्न में से किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं है? सीमेंट में ऑक्सीजन होती है, रेत में भी होती है, जबकि मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं होती है। तो सी इसका सही आंसर हो जाएगा, मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन की मात्रा नहीं होती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है कि कौन सा पदार्थ प्रकृति में तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? तो जो हमारा वाटर पानी होता है वो हमारा प्रकृति में तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव और गैस। अगला क्वेश्चन, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु जब वायु, वायु क्या होती है? वो कई गैसों का एक मिश्रण होती है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा न तो तत्व है और ना ही यौगिक? तो जो वायु है वो हमारी ना ही तो तत्व है और ना ही यौगिक क्या है, वायु एक हमारी मिश्रण होती है। अगला क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पदार्थ के चतुर्थ अवस्था क्या है? तो ठोस, द्रव, गैस तीन अवस्थाएँ होती हैं, लेकिन जो चौथी अवस्था होती है उसको हम प्लाज्मा कहते हैं। ठोस, तरल, गैस तो तीन होती हैं, लेकिन चतुर्थ अवस्था प्लाज्मा कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्न में कौन सा एक यौगिक है? तो जो हमारा रेत है वो हमारा यौगिक है। अगला क्वेश्चन, विरंजक चूर्ण क्या है? तो विरंजक चूर्ण भी हमारा एक यौगिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्न में कौन सा मिश्रण नहीं है? तो जो हमारी ग्रेफाइट है वो हमारी मिश्रण नहीं है। अगला क्वेश्चन, बारूद होता है, बारूद क्या है? बारूद हमारा एक मिश्रण होता है। अगला क्वेश्चन, कोयला है, कोयला क्या होता है? एक तत्व होता है, कोयला एक तत्व होता है। Next question, question number twenty one कह रहा है हीरा है, हीरा क्या होता है? हीरा एक तत्व होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहा है कि विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। यह सर्वप्रथम किसने कहा था? यह कणाद ने कहा था कि विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह बात कही थी कणाद ने। अगला क्वेश्चन, निम्न में यौगिक कौन सा है? तो अमोनिया है, वो हमारी यौगिक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन सा एक तत्व है? तो जो हीरा है वो हमारा तत्व है, रिपीट क्वेश्चन है ये। वायु निम्न में क्या है? वो हमारी मिश्रण है, ये भी रिपीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा रासायनिक यौगिक है? तो जो अमोनिया होती है वो हमारी रासायनिक यौगिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से मिश्रण है, तो जो इस्पात है वो हमारी मिश्र धातु होती है, मिश्रण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध तत्व कौन सा है? तो इनमें जो सोडियम है, सोडियम है वो हमारा शुद्ध तत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किससे मिलता है? तो जो प्राकृतिक तत्वों से है वो हमको एक ही प्रकार का परमाणु प्राप्त होता है प्राकृतिक तत्व से। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात के संयोग करने से बना पदार्थ कहलाता है, वो हमारा यौगिक कहलाता है। तो इसी के साथ ही हमारा लेक्चर समाप्त होता है। धन्यवाद। आशा करता हूँ कि आपको ये जो हमने क्वेश्चन बताए हैं उनका आंसर दिया है वो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।